हेलो एबरीवन वेलकम बैक टू माई चैनल अपना फैसन आज की इस वीडियो में मैं पिटर पैन कोलर नेक डिजाइन से एर करूंगी जो मैंने प्रिंटिड मिडी फ्रोक में बनाया है मैंने अपनी कोटी को कट कर लिया है तो इसमें मैं तीन इंच चोड़ी नेक की विर्ट रखूंगी और साड़े तीन इंच नेक की डीपनेस रखूंगी और इस तरीके से एक बॉक्स पना लेंगे और इसके अंदर नेक को इस तरीके से गुलाई में सेव दे देंगे और इसको हम कट कर लेते हैं इसके बाद मैंने फॉर पॉल्ड फैब्रिक लिया है और नैप के अंदर की कटिंग को इसके एक कोरे पर इस तरीके से रखेंगे और इसको हम कटिंग कर लेंगे कट करने के बाद तीन इंच पर मेरकिंग करेंगे इंच नैप को गुमाते हुए और तीन चोड़ी पत्टंटी कट करिए नेक के सेप्से हमें पत्रजों को कट नहीं है और इसके एक पोने से हमें इस तरीके से इसमें गुराइं देनें आफ कट कर देनें लिएकत करने के बाद हमें यह वह सिल दिए ultrasound fij सिंगल फैब्रिकंशे में हमसिल जाय है लैस को सिलने के बाद इसके उपर हम पोलर की एक साय डोल रखेंगे हमने चार पीस कट किये थे तो दो एक तरक लग जाएंगे और दो एक तरक लग जाएंगे इस तरीके से रखते हुए इसको पलट लेंगे पलटने के बाद जहां पर भी किनारे पर हमारी सिलाय लगी है उस हमारी पहरे लेड़ी हैं कुछ होओं सिलाई ये उससे मशीन को चलाना है लेड़ी को मानने ये बाद हमारी इसको इस तरहीं परशाँ परचने के बाद इसकी उपर हमें और इस सिलाई लगानी है गविशन को ना. है ऐ जिस førब भलब्षाई जै 199 इसी तरीके से हम दूसरा कुलर भी डाड़ी कर लेंगे और इसको हम नग पर इस तरीके से रखेंगे और इसको हम आलपिन से अटाच कर देंगे जिससे कि यह लेला मैंने यह और यह पटी लिए इसको इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे और नग पर सिल लेंगे जिस तरीके से हम नौर्माल नैक पर भी सिलते हैं से तरीके सा पंपी पंप को सिलने के बाद इसके अंदर हम छोटी छोटी से कट लगा theatre लगाने इसको छोटीसे सर्फ वे प्टीजियार इसके शोड़िशे पर फिलिक तरीक 추천 के साथ इसके बाद पट्टी की तरफ एक्ट्र मार्जल की करते हैं, इसके उपर एक सिलाई लगाने के बाद, इसके बाद हम पीछे की तरफ इसको फोल्ड करेंगे, इस तरीके से आप चाहे तो यहाँ पर पक्की सिलाई भी मार सकते हैं, मैं हाँ पर कच्छे सिलाई मालने हूँ, इसके उपर एक रुपाय कर लेंगे बाद में, इस तरीके से मेरा एक प्रंट लाग बन चुका है, और पीछे गोल लाग बनाकर इसके सोल्डर को जोइंट कर लें, वीडियो अच्छे लोगे तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राब जरूर करें, थैंक्स पूर वोचिंगे